कि नमस्कार साथियों राजस्थान युनिर्सिटी अमसी प्रियोसर मैंस्मेटिक्स के पेपर फर्स्ट को कंटेंड करने वाली जॉब की बुक है ट्रिपल है उसकी युनिट 5 अमारी रुनिंग में और युनिट 5 का ये लेक्चर 16 है जिसमें हम आई-पेस पर बेस्ट और्थोगोणल मैट्रिक्स को पड़ेंगे और इसकी एक जो फ़र में उसको प्रूव करेंगे इंपोटेंट फर मे तो सबसे पहले समझते हैं और तो इसकी जो मैथमेटिकल डिफिनेशन और वह क्या है कोई भी स्कॉयर मैट्रिक्स सपोस ए जिसका ओ multiply है वो chronicle delta i z आए अब यहां पर CICJ का मेंनिंग क्या है इत प्लेस का जो column है और j place का जो column है उनका multiplication chronicle delta i z आना चीए अब ये chronicle delta i z का मेंनिंग तो आपको अच्छे जे पता है सेम कोलम का किसी एक kolum का खुझ से multiply सेम कोलम का जो multiply करेंगे ना वो वनाना चीए और उस a ri और a r z इनका हम multiply करें समेशन r equal 1 to n तो आपका chronicle delta i z आना चीए chronicle delta i z इसी से ही आया कैसे आया देखो जैसे मैं पहले कोलम की बात करूं तो उसमें कुछ element इस टाइब की होंगे a11 पहले कोलम की बात कर रहा हूं तो a21 a31 and so on first column है तो यह place तो fix हो गया suppose आये थे कोलम की बात कर रहा हूं है तो c sorry a ri और r आपका one to n चलता जाएगा ठीक है ऐसे ही z place वाला जो कोलम है उसके लिए भी हम लिख सकते हैं तो दोनों का multiply और इनको जब इनका जो सम्मेशन है वह r equal one to n इसका सब्सक्राइब यह सारे element आ रहे हैं जब इनका हम multiply करेंगे तो same element same column के साथ करेंगे तो one आएगा और बाकियों के साथ करेंगे तो zero आएगा यह इसका मिनिंग है तो इन तीनों में से जोबी कोई भी एक कंडिशन हम प्रू कर देंगे तो हम उस matrix A को क्या बोलेंगे orthogonal matrix बोलेंगे ठीक है अब इस पर बेस्ट है जो इसकी थोर में उसको देखते हैं किसमें पड़ी थी self-adjoint या फिर symmetric matrix में ठीक है उसमें क्या था अगर mapping आपकी symmetric थी mapping आपकी symmetric थी तो बनने वाली जो matrix थी उसको भी आपने symmetric प्रूव किया था ठीक है if and only if की थोर्म वो भी थी और यहां पर क्या है matrix अगर आपकी और्थोगोनल है तो बनने वाली जो matrix है वो और्थोगोनल होगी यह दोनों में तर ध्यान रखना आप वहां पर क्या था self-adjoint में यानि symmetric matrix में जो आपकी mapping थी वो symmetric थी ठीक है mapping symmetric थी तो उस mapping के respect में बनने वाली जो matrix थी उसको आपने symmetric प्रूव किया था यहां पर mapping आपकी और्थोगोनल है तो बनने वाली जो आपकी matrix है वो भी और्थोगोनल होगी यह आप भी प्रूव करेंगे ना if and olive किये तो converse part भी issue में हो जाएगा तो सबसे पहले basis आपको और्थो नॉर्मल दिरखी है और्थो नॉर्मल बेसिस है तो उसको मैं लेट कर लेता हूं लेट विए इक्वॉल वी वी टु अप तो वी अन बी एन ऊर्थो नॉर्मल भेसिस कप OFF वी की ओर्थो नॉर्मल बेसिस मैंने लेट कर ली ठीक है और वी के में दो element लेट कर लेता हूं ठीक है general element ले लेता हूं में वी आई कोमा वी जे belongs टू वी देन तो अब मैं टी ओफ वी आई अगर लिखना चाहूं मतलब टी के respect में मैं matrix define करना चाहरा हूं तो matrix कैसे define करते थे हम summation apply करते थे और यहां पर a और वी लिखते थे ठीक है यह जो index है यह second index बनाते थे एका तो यहां पर कुछ भी हम लेट करते थे suppose r ले लूँ में ठीक है r i यह जो index है यह second index होना चाहिए एका ठीक है और यह जो आपने वी ले रख है इसके सब्सक्रेट में क्या लिखा जाएगा और बस यह वाला सेम होना चाहिए और इदर यह दोनों से अब की बार r मैंने ले लिए तो एस ले लेता हूं और यहां पर इंडेक्स यह तो स्जे और वी एस वी एस एक्वल वन टू एन ठीक है तो मैंट्रिक्स मैंने डिफाइन कर लिए ठीक है ठीक है ठीक है रिस्पेक्ट में ओके अब यह मैं लेट करके चलता हूं इसको मैं प्रूब करूंगा लेट कि टी प्रॉम वी टू वी इस और्थोगोनल अगर यह और्थोगोनल है तो इसका रिजल्ट हम काम मिले सकते हैं क्या मंधू आइक टी किलुम और लेक्न यहां पर फीशनल्ट हम अपर यहु वी टाइब के नहीं है और उनके एक तो वी और एक वीजे और उनकी टी के रिस्पेक्ट में हम मैट्रिक्स भी डिफाइन कर चुके हैं ठीक है तो यहां पर यू को तो मैं लिख रहा हूं वीजे तो क्या लिखें टी ओफ यू आई कोमा टी ओफ वीजे वीजे यह इनका इनर प्रोडेक्ट और इधर क्या मैंने वी आई इसका इनर प्रोडेक्ट वीजे के साथ ठीक है अब टी ओफ वी आई की वैलू है मेरे पास हुआ मैं सब्स्टिटूट कर रहा हूं यहां पर इनर प्रोडेक्ट ओफ समेशन और एक्वल बन टू एंड ए आर आई वी आर विद समेशन एक्वल वन टू एंड सिस toだから ओर वी आई यही था यही वी एस यही अ ही वी-एस विएस-टा यह वी एस और यह क्या मनएगा वी आई वीजके इनर प्रोडेक्ट कौम क्या लिखेंगे क्रोनिकल डेल्टा आई जे क्यों क्योंकि और्थ नॉर्मल बेसिस है यह ठीक है ओके यह आगया हमारे पास अब इनको मैं सोल करता हूं तो जो स्कलर क्वेंटिटी वो तो आगया जाएगी डेमल समेंशन के साथ यह नहीं आर इक्व समेशन और उइकम समेचन कोंशन हुए और div समयशन हिकम क्या इवल नंढाई अर्फ आइस जे और यह क्या मनेगा स्ट्रोडेलटा और स्टिकेज्टे क्हें एस में इनकिए्ट अग्रोड़्ड़ क्रोड में आइधि समेशन को यूपन करूंगा ऑफ है उपन कर रहा हूं ह तो क्या आएगा देखो जैसे ही S की value R की एक्वल आएगी तो इसके value 1 और यहां पर क्या बनेगा A R I और A R Z बन जाएगा जैसे ही S की value R के बरबर आएगी तो S को मैंने R किया और इसके value 1 हो गई ऑप ये देखो ये किसकी डेफिनेशन थी और्थगोनल मैट्रिक्स की लास्ट मैथमेटिकल स्टेट्मेंट थी उसमें आपने ये रिजल्ट लिखा था इक्वल डेल्टा इसे करके इसका मतलब आप क्या लिख सकते हो एट्रांस्पोज इंटु ए आई आ रहे हैं आपका मतलब आपकी मैट्रिक्स है वो कैसी और्थोगोनल है ए ए इस और्थोगोनल मैट्रिक्स ठीक है यह लेकर चले था हम इसको अमने प्रूव कर दिया कैसे फ्रूव किया एक बड़ इसको समझ लो वैसिस आपको और्थोनॉर्मल द्रीक्षिए तो मैंने लेटे कर ली यह बैसिस है और्थोनॉर्मल वी की तो मैं यहां के कोई दो element लेता हूं सबोस्थ वी आइज यह दो element लिए मैंने कि जाओ वी आई वीजे दो element लिए ठीक है तो ट के respect में मैं matrix define करना चाह रहा हूं तो कैसे define होगी ट यॉप वी आई के लिए समेशन और यहां पर A और B लिखते हैं यहां पर जो second index है वो यह वाली आएगी हाँ यहां पर कुछ भी कर सकते हैं suppose R अमने कर लिया तो R में ने किया समेशन R equal 1 to N हो गया अगर मैं वीजे के लिए फाइंड करो तो क्या हैगी यहां पर इस इंडेक्स है वो एक ही सेंकेंड इंडेक्स रहेगी यहां पर हम कुछ भी ले सकते हैं यह दोनों से होनी चाहिए ठीक है तो वी आई वेजमेंड इटिफाइंड कर लिया अब मैं इसको लेट करके चलूँगा और यह प्रूव करूँगा अगर मैं इसको और्थोगोनल लेकि चल रहा हूं तो इसकी मैथमेटिकल डेफिनिशन क्या थी यह वाली ओके अब यहां पे जो एलिमेंट वह तो यू और वी टाइप के हैं और मेरे यहां से लेने तो मैं वी आई यह यह वापस से ख्रोणिकल डेल्टा रस बनेगा जो इंडेक्स उनके साथ ठीक है जैसे मैं समय सने एसको ऑपन करूंगा तो यह यह जो इसकी बराबर आईगी तो इसकी वाली बन और जाएगा ठीक है अब यह जो इस्टेटमेंट लाश्ट में आपके पास आई है किसकी स्टेटमेंट है और्फोनल की ओर्फोनल मेट्रिक्स की अब करना बेखते हैं यानि अगर और बेसे सब्सक्राइब इसको मैं और जो मैपिंग और पीजिए तो और कुछ नहीं करना आपको आपको कनवर्स पार्ट में रिवर्श और आपको लेना है अगर मैं इसको लेके मेट्रिक्स ए उसको अगर मैं और्थोगोनल मेट्रिक्स लेके चलता हूं तो यह लिख सकता हूं और यह कहां से यह इस रिजल्ट से रिवर्स ओडर में चलना आपको ठीक है तो अपकी जो मैपिंग वो कैसे हो जाएगी और्थोगोनल जाएगी यह आ गया इसका मतलब और्थोगोनल आ गया ओके तो यह आपकी थोर्म थी अब एक लास्ट लेक्चर और बचाए इस यूनिट फिट पर फिर अपकी यूनिट फ गूत को यह दो हो